केंद्र सरकार की प्रमुक योजनाओं में से कई योजनाओं में गोवा 100% सैचुरेशन हासिल कर चुका है और हम सब जानते हैं जब सैचुरेशन होता है तो बेदभाव खत्म हो जाता है जब सैचुरेशन होता है तो हर लाभारती तक पुरा लाभ पहुचता है जब सैचुरेशन होता है तो लोगों को अपना हक पाने के लिए रिश्वत नहीं देनी होती इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि सैचुरेशन ही सच्चा सेकुलरिजम है सैचुरेशन ही सच्चा सामाजी की नयाय है यही सैचुरेशन गोवा को देश को मोदी की गारंटी है खेत्र और आबादी के लियाद से बले ही छोटा है लेकिन सामाजी विविदता के मामले में हमारा गोवा बहुत बड़ा है यहां अलग-अलग समाज के लोग अलग-अलग धर्म को मानने वाले लोग एक साथ रहते हैं अनेक पीडियों से रहते हैं इसलिए गोवा के यही लोग जब बार बार बीजेपी की सरकार चुनते हैं तो इसका संदेश पूरे देश को जाता है बीजेपी का मंत्रा सबका साथ सबका विकास का है देश में कुछ दलों ने हमेशा डर फैलाने की लोगों में जूट फैलाने की राजनिती की है लेकिन गोवा ने ऐसे दलों को करारा जबाब दिया है और बार बार दिया है